हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, अगर आप इंटीरियर्स को सीखना चाहते हैं ना, तो मेरी ऐप है इंटीरियर लर्निंग की, आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, अभी रिसेंटली एक kolkata का एक elevation का design आया था, ठीक है। तो सबसे पहले मैप को समझ लेते हैं। तो देखिए, इसमें आप देख सकते हैं कि मैप इन्होंने जो है किसी और से बनवा रखा था। तो इसमें देखिए, यहाँ पर आपकी बालकनी है, ठीक है, आपकी इलेवन फीट सिक्स इंच चौड़ी बालकनी है और फोर फीट जो है इसकी डेप्थ है। एंड then फिर हम बात करते हैं सिमिलर आपकी बालकनी इधर है, हल्का सा जो है वो साइज का थोड़ा सा डिफरेंस है, दोनों साइड बराबर नहीं है बालकनी, तो वो पर्टिकुलर इसलिए क्योंकि रूम के साइज जो है वो थोड़े से अलग अलग है, तो इसलिए। ओके, तो देखिए अब ये आप फ्रंट समझ गए। एंड then फिर इसमें जो है एक साइड इसका ये भी है जिधर आप देख सकते हैं कि विंडो यहाँ पे दो दे रखी है। एंड then फिर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी जो है एक बालकनी यहाँ पर दे रखी है साढ़े दस बाय पाँच फीट दो इंच की। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से फ्रंट मेन जो है का ये वाला पोर्शन है और देन फिर आपका एक बालकनी इस साइड निकल रखी है छोटी सी मेन, लेकिन फ्रंट जो है यही है, ठीक है। अब इसमें आप जो आपका प्लान है, प्लान का जो फ्रंट है वो आप समझ चुके हैं। अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से उन्होंने जो है जो कैड की फाइल है एक बार वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। एंड फिर उसके बाद उनने उनका जो टेस्ट है वो भी, फिर उसके बाद हमने जो design करके दिया वो भी, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये जो ड्राइंग है, ये जो पर्टिकुलर जो ड्राइंग है ये ऑटो कैड की, तो इसका मैंने एक फोटो ले रखा। तो आप देख सकते हैं कि वही नक्शा है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपकी बालकनी है एंड देन फिर आपका फ्रंट जो है यहाँ पे आपकी ये दो बालकनी आ गई, ठीक है। अब हम बात करते हैं कुछ रेफरेंसेस जो कि क्लाइंट ने शेयर करे थे हमसे कि उनका कलर कॉम्बिनेशन को लेकर के क्या टेस्ट है और किस तरीके से जो है उनका टेस्ट है, क्योंकि देखिए हमारा काम है जो क्लाइंट का टेस्ट है उसके हिसाब से उनको जो बेस्ट सर्व करना। लेकिन हाँ दोस्तों, अगर मान लिया कोई क्लाइंट बोलता है कि आप अपने हिसाब से जो बेस्ट से बेस्ट है वो करके चलिए और पर्टिकुलर एक थीम बता देता है, तो फिर जो है फिर हम अपन, अपने हिसाब से लेके चलते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये जो है कुछ ऐसी फोटोज थी जो कि क्लाइंट ने शेयर कर थी, जो कि उनका पर्सनल टेस्ट था। तो आप देख सकते हैं ये कलर कॉम्बिनेशन को लेकर के उन्होंने अपना टेस्ट जो है ये पहली फोटो के थ्रू हमें बताया। तो दोस्तों एक और फोटो जो उन्होंने शेयर करी थी, अब देखिए इसमें क्या है कि ट्रेडिशनल लुक में घर बना हुआ है, तो उन्होंने जो है इसमें कलर कॉम्बिनेशन सिर्फ हमें दिखाया था। अब देखिए दो फोटो जो उन्होंने हमें भेजी तो इसमें हमें पता चल गया कि ब्लू, बेसिकली ब्लू भी गया आपका टील ब्लू और व्हाइट, ये जो है उनका पर्सनली टेस्ट है। तो ये जो है इसके हिसाब से जो हमें क्रिएट करना है। तो दोस्तों इसमें सबसे पहला जो साइड लुक जो मैंने आपको प्लान में भी दिखाया था, तो जो आपका साइड में जो बालकनी निकली हुई थी, तो ये जो है कुछ साइड का लुक हो गया। जैसा कि कलर कॉम्बिनेशन उन्होंने बताया था, उसमें जो विंडोज जो थी दो, वो आप देख सकते हैं कि ये दो वो विंडोज हो गई। देन फिर ये आपका व्हाइट कलर हो गया है ना, व्हाइट और ब्लू जैसे कि उन्होंने बोला था। अब इसका फ्रंट जो मैं आपको आपके साथ शेयर करता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका design जो है बहुत ही सिंपल और सोबर है। तो इसमें देखिए ये आपका फ्रंट हो गया और इसमें आप देख सकते हैं कि कंप्लीटली ये यहाँ से जो है आपका एक सी बन रहा है, ये पूरा जो है कंटिन्यू हो रहा है पूरा। अगर आप पर्सपेक्टिव व्यू में देखेंगे तो आपको ज्यादा अच्छा लगेगा। तो अब इसमें देखिए जब हमने इसको करके दिया तो क्लाइंट की कुछ इसमें जो कुछ अल्ट्रेशन जो उन्होंने बोली कि उनको बाकी सारी चीज़ें ओके लगी, उसके बाद जो है इन्होंने एक और जो है हमें एक रेफरेंस दिया जिसमें उन्होंने हमें रेलिंग के लिए कुछ रेफरेंसेस दिए थे। एंड ये बीच वाला जो पोर्शन आप देख रहे हैं इसमें भी जो है इसको कुछ और डिफरेंट हाईलाइट करके मतलब डिफरेंट करके हाईलाइट करने के लिए उन्होंने बोला था। तो सबसे पहले तो जो आप देख रहे थे कि ये उन्होंने एक और घर भेजा। अब देखिए इसमें भी आपका जो कलर कॉम्बिनेशन है ऑलमोस्ट उसी तरीके से है। तो इन्होंने जो है इसमें रेलिंग के लिए हमें जो है भेजा था कि इस तरीके से जो इनको रेलिंग चाहिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये जो है इन्होंने मार्क करके भी भेजा हुआ है, तो ये क्लाइंट ने ही जो है मार्क करके भेजा था। ओके, तो दोस्तों आप देख सकते हैं अब इसमें जो फाइनल जो चेंजेस करके जो फाइनल जो आपका elevation निकला था वो ये कि इसमें देखिए इसमें एक तो रेलिंग में हमने जो इसमें चेंजेस करे, ग्लास की जगह हमने जो एमएस की रेलिंग और इसमें जो है कुछ design एलिमेंट ऐड करे थे। देन फिर इसमें आप देख सकते हैं कि बीच में हमने जो है टाइल्स का कॉन्सेप्ट दे करके और इसके बैक साइड में आपकी स्टेयर्स हैं, तो यहाँ पे जो है आपकी एक विंडो कंप्लीट ना दे करके तीन सेक्शन में जो है आपकी ग्लास वाली विंडोज को ऐड किया था और इस तरीके से जो है फाइनल एक आउटलुक जो है आफ्टर चेंजेस ये निकल के आया। और फिर इसमें अगर देखिए बेसिक अगर materials की बात करें तो मटीरियल सिंपल आपके एमएस के पाइप्स हो गए, देन आपके टाइल्स हो गई, देन एक ग्लास हो गया एंड देन फिर ये आपका कंप्लीट जो नॉर्मल पेंट एंड आपके नॉर्मल जो एलिमेंट्स होते हैं उसी को ही ऐड करा हुआ है। और देखिए ऐसा ज़रूरी नहीं होता कि आपको महंगे महंगे materials ही यूज़ करके आपके घर को अच्छा बनाना है, आप अपने design और सिंपल एलिमेंट्स के साथ भी काफ़ी अच्छा प्ले कर सकते हैं। तो इस तरीके से कि आप एक अच्छा सिंपल सोबर design बना सकते हैं और उसको जो है लॉन्ग लास्टिंग रख सकते हैं, क्योंकि एट लास्ट design ही मैटर करता है, materials मैटर नहीं करते हैं। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल से रिलेटेड कंटेंट को पसंद करते हो और बहुत छोटी छोटी जो videos है वो मैं instagram पे अपलोड करता हूँ, जो कि मैं यूट्यूब पे अपलोड नहीं कर पाता हूँ, वहाँ पर जाकर के भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें आपको सीखने के लिए मिलेंगी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।